तो नमस्कार वे स्वागत आपका आपिनंदल वेलकम और पुश्पेंद्र सर्मा के साथ आप के इस प्लेटफॉर्म पर जोड़े हुए एक एहम और इंपोटेंट रहन निती के साथ मैं आपके सामने हूँ अक्सर धेर सारे बच्चों का सपना होता है कि वो दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल यूपी पुलिस कॉंस्टेबल की वो नौकरी ले बढ़दी पहने में कोई दोराय नहीं है कि बहुत अच्छी नौकरी है लेकिन जब दिल्ली पुलिस कॉंस्टिवन की बात आती है ना एक सबसे बड़ा नेगेटिव क्या होता है बच्चे जब नौटिफिकेशन आ जाता है जब फॉर्म निकल जाता है पेपर का एक महिना रह जाता है तब व हमने सब्सक्राइब किया ही नहीं है आपके पीछे हैं देख सकते हैं लगभग लगभग साड़े 7000 वेकेंसी इस बार कोंस्टिबल की आनी है दिल्ली पुलिस कॉंस्टिबल में अब उसमें आप कहेंगी सर आपको कैसे पता कि दिल्ली पुलिस की वेकेंसी आने वाली है य अभी जो पता चला जिसकी सूचना आई with the help of RTI एक बच्चे को जो उन्होंने reply किया है उस reply के माध्यम से पता चला तो ते भी है सबको पता है कि वेकेंसी आने है लेकिन मैंटर वेकेंसी का आना नहीं है उससे भी बड़ा मैंटर है कि क्या आप तयार है इसके लिए मेरे इसाब से जो पेपर होना है वह आपका होनाहे मेरे हो से अभी चल रहा है क्या मार्छ सबसूर,ाप्र Yeah, decorative, आप पास 5-6 महीने जो भी बच्चे इस नौकरी को निकालना चाहते है डिल्ली पुलिस zukॉंस्टेबल और यूप ego इस कॉंस्टेबल दोनों की ही वेकेंसी आनी है और इसी साल आनी है hundred percent आनी है election से पहले आनी है और result भी उससे पहले आना है समझ आये तो यहाँ पे आपकी दिमार्क में दो तिन बातें डाल दूँ सबसे पहली बाद 100 question 100 question 100 marks 100 question 100 marks का जीरो पॉइंट टूफाइब की नेगरेटिव मार्क है आप मेरी बात को फिर से सुन सकते हैं मैं फिर रिपीट कर रहा हूं हंड्रेड कुश्यं हंड्रेड मार्क्स जो बच्चे एससी सीजियल की तैयारी कर रहे हैं उनकी लिए भी एक्सम बहुत जरूरी जो सीजियल की तैयारी कर रहे हैं क्योंकि सिलिवस सब वही है इंग्लिस मैथ जो भी आपके जो सारे के सारे सब्सक्राइब मैं आपको सारी के सारी बच्चे बता दू सही है इंगलिस तो नहीं खेद तो जनरल अवेरनेस जी के और जी एस के 25 कुश्यन आने मेरी बात दुबारा से सोल ले आप कहें तो मैं लिख भी दोंगा आप यदी कहें तो मैं आप पर लोग दोंगा जी एस और जनरल अवेरनेस के जो कुश्यन आने 25 कुश्यन आने है और आपके मार्क्स भी होंगे 25 पॉइंट नमबर वन पहली चीज ये उन बच्चों के लिए जिनको पता नहीं है बहुत सारे बच्चे तो ऐसे होते हैं रीजनिंग में 25 कुश्यन आने है सहिए जनरल अवेरनेस के माफी चालगों 50 50 कुश्यन 50 मार्क्स के 25 कुश्यन 25 मार्क्स के रीजनिंग आप मेरी बात को जड़ा सुन ले रीजनिंग सहिए रीजनिंग के 15 कुश्यन 15 मार्क्स के मैथ क्याने सहिए भईया बोलो सारे के सारे बच्चे सोलो आज की क्लास का जो मकसद है और दस कुश्चन हमारे आने हैं कम्प्यूटर के हैं जो हमारे कम्प्यूटर वाले बच्चे हैं दस कुष्यंच, 10 मार्ग्स के यह हमारा सेले बस है अब मैं यह क्लास क्यों लाया आज का जो मैंने यह क्लास लिया यह जो मैं सेसन ले रहा हूं वो इसलिए ले रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे दिल्ली पुल्स को बहुत एक बोलते हैं मामूली आखते दिल्ली पुलिस कॉंस्टेवल का पेपर निकालना इतना असन नहीं है यदि वेकेंसी आने के बाद आपने स्टेप उठाया कि मैंने तैयारी करनी है यदि ये स्टेप आपने उठाया वेकेंसी आने के बाद जब आपका फॉर्म भरना शुरू होगा और जब paper का कुछ ही time बचे गो, तो कुछ भी होने वाला नहीं है, क्योंकि दिल्ली पुलिसे का ऐसा exam है constable का, इसमें कम से कम पाँच महीने चाहिए, कम से कम minimum आपको पाँच महीने की तैयारी चाहिए, बिना पाँच महीने की तैयारी के, उसके बाद plus test series, test series mock, तब तक ये काम करोगे नहीं, तब तक आपका selection होना नहीं है, तो आपको लमसम लमसम 6 महीने चाहिए, और अभी आपके पास वक्त सही 5-6 महीने का है, तो जो भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं इसी लिए आपको फिर से आघा कर रहा हूँ, मैं आपको समझा रहा हूँ, कि वेकेंसी आनी है, 100% आनी है, और जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, वो जोट भी चुके हैं, जिनका मकसद दिल्ली पुलिस है, आप इरे बाद समझ लें, जिनका मकसद दिल्ली पुलिस है, जो सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं, दिल्ली पुलिस और यूपी पुलिस दोनों की वेकेंसी आनी है, तो बच्चे जुड़ चुके हैं तैयारी में तो मौका है आपको भी जागने का आपको भी तैयारी करने का इस समय सबसे सटीक वक्त है क्योंकि फिर वक्त निकल जाएगा तीन महीने के बाद तैयारी में जुटोगे तो कुछ पल्ले पढ़ने वाला नहीं है वेकेंसी बहु समझ रहें तो सारी की सारी बाते मैं आपको बता दूँं बहुत सारी चीजह मेरे पास लिखिय हुई है साणले साथ हजार के आसपास वेकेंसी है हां सबसे नहां एक बहुत बड़ी चीज क्या होती है बच्यों के दिमाग में नहीं है कट और रहती है तो कट ओफ का आईड तर नंबर कट ओफ थी 2021 वाला जो एक्जाम जनरल कट ओफ और मेल की मेरे इसाब से 56-57 कट ओफ थी मेरे इसाब से जहां तक मुझे अंदाजा याद है उस सारे के सारे बच्चे वेकेंसी आएंगी बहुत जल्दी वेकेंसी आएंगी लेकिन तैयारी में जुट जाओ मैं फिर आपको आपकर करने का मजा है अगा बहतर रहेगा इसमें फिजिकल टेस्ट भी आपको पता है वो तो वो सारी चीज़ेंब जानते हैं एक दिन में इसके बारे मैं भी डिटेल वीडियो बना दूंगा कि कैसे आपको तयारी करनी है हैईट भी आपको पता है लगभग यह 70 स आपको नहीं है तो भी जिन बच्चों के मम्मी पापा अलेडि दिल्ली पूलिस में हैं उन बच्चों को रिलक्सेशन मिलता है ँलता है आपको दौ आपको कॉल से क्वेज करो हुआ जिन बच्चों के मम्मी पापा और लेड़े दिल्ली पुलिस में हैं उन बच्चों के लिए अब बताओ आपने कुछ पूछना हो तो मैंने आपको कटव भी बता दिया सब कुछ मैंने बता दिया सही है हाइट लड़कों के लिए 172 cm के आसपास 170 cm के आसपास तो यह सारी ची लिए ग्रीमें आते हैं तो एक एक चीज मैंने आपको बता दी और आपको कुछ पूछना हो तो आप मुझे बता दें लगबख 5000 वेकेंसी के आसपास मेल की बॉइज के आएंगी मेल के लिए और फीमेल के लिए जो वेकेंसी आएंगी लगवा 224 के आसपास एराउंड फिगर हम यह मान के चल रहे हैं एकोर्डिंग टूदा आटी आई का जो रिप्लाई है समझ माय तो वेकेंसी तो आनी इसमें तो कोई धोरा ही नहीं है अब आपकी जो कुश्चन हो आप मुझे बताईए हाँ यूपी एस यूपी कॉंस्टेबल और दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल का सेलवस बिलकुल सेम ह हैं जो बच्चे की तयारी कर रहें उन बच्चों के लिए भी मैं बता दू उन बच्चों के ही भी मैं रогानी है जो बच्चे आप तो इसलिए उन बच्चों को साँधान रहने की बहुत जरूत है नहीं तो इस sits शारी नौकरी से वाल बच्चे कहा जाएंगे के मैक्सीमम जो सरकारी स्सूरल की तैयारी कर रहे हैं वो maximum बच्चे इन नोक्रियों को खा जाएंगे मैं आपसे पहले कह रहा हूं तो सारा दामुदर ठिका हुआ है जनरल अवेर्नेस पे उसके बाद दूसरे नंबर पायता है रीजनिंग 25 कुश्चन 25 के उसके बाद मैध के 15 कुश्चन 15 नंबर के कंप्यूटर 10 कुश्चन 10 मार्क्स के आपको अभी से बच्चा बोले सर फॉर्म कब भरे जाएंगे पहले आने तो दो अब यह तोड़े कि मैं कहा दूं कल से फॉर्म भरे जा रहे हैं पहले तो पहले तो फाइनल तो आने दो ना बोलो इसका पूरा सारी की सारी चीज जब आ दिली पूलिस में नौकरी कर रहा है उनको पता है सबको पता है कि अर वैकेंशर के साथ हजार की आसपस आने वाल ihan जो समझदार है उनौने अपने बच्चों कोचिंग और तयारी में जुटा भी दिया है तो यह फिलाल यह जो मैं सारी जनकारी दे रहा हूं यह आपको एक आर्टी आई के दंपही में बोल रहा हूं दोड़ भी है इसमें हो सही है इस कहां से कहां तक आई मैंने बता है तो उम्र जो होनी चाहिए 22 से 25 के बिच में होनी चाहिए जनराल ऐस जो जनराल कैटिकरी में आते हैं उनकी खांब ver 22 price के बीच में होनी चाहिए सब्सक्राइब आगे बताओ कुछ और आपको पूछना है तो आप मुझे बता दू मैंने आपको सारे का सारा कुछ बता दे कट आप में पहले बता दू कट आप पिछले जो 2021 वाला जो पेपर था उसमें कट आप जनरल कट आप गए ती 72 के आसप्रेस मेल के लिए मेल मुझे इस तजुर्वे के अधाय पर मैं आपसे कह रहा हूँ मेरे बच्चों वक्त है आपके पास लेकिन कहीं वक्त निकल गया मुद्दा पता है क्या है सबसे बड़ा नेगटिव पॉइंट किया है तो सबसे बड़ा नेगटिव पॉइंट यह है कि तैयारी में जोड़ता ही त एलक्षन से पहले इसलिए अब इस क्लास को लेने का मकसद क्या है वी सबसे बड़ी चीज़ समझ मंआ गया सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह कि बच्चे तयारी करना ही तब इसटार्ट करते बच्चे तैयारी में जुटना तैयारी करना इस्टार्ट तब करते हैं जब फॉर्म निकल जाता है और उसके बाद कुछ नहीं बसता दो महिने में आप क्या तैयारी कर लोगे क्योंकि उतना भी आसान नहीं है यदि जीडी से तुलना कराएं कही गुना अच्छा जीडी से तो तुलना ना करें आप इसकी इसलिए आपको प्रॉपर और आधा दूरा पड़के तो नौकरी मिलने वाली नहीं मैं यह भी मैं आपको बता दो तो जी जान से जुड़ जाओ पूरी जद्धो जहत पूरी मेहनत के साथ पूरी दमखम के साथ पूरी जान जोग तो आप लोग यह आपके लिए बहतर होगा और बहुत बढ़िया होगा समझ आया अब बताए जल्दी से ना तो बिलकुल मेर के तैयारी करें यहीए आप तैयारी में जोट जाए। तमसमा आ गया जिनको मैत पढ़ना है आपको पता यह भाई सब आपको मास्टर बना दूंगा पूरा मैत का इसका बैच में बहुत जल्दी लाने वाला हूं इसकी तो मेरे उपर छोड़ दो 15 कुश्यन 15 मार्क्स आप मेरे उपर छोड़ दें 25 कुश्यन 25 मार्क्स मोहित को अत यह मेरी गारंटी रहेगी कि मैं बिल्कुल गड़ित ऐसा करा दूंगा एक कुश्यन बाहर नहीं जाने दूंगा समझ आया यहां पर मोहित कुवत्रसर को हम अपने साथ ले लेंगे रीजनिंग की तैयारी के लिए तो सारे के सारे बच्चे इसका बैच में बहुत जल्दी लॉंच करने भला हूं आपको रिमांड कराने के लिए आपको यह बताने के लिए कि बच्चों के दिमाग में यह बच्चा पर कराने कि रहता है डाउट पॉइंट नमबर वन सितम्बर में आएंगी भरती तो मैं दावे के साथ कह रहा हूं बिलकुल आएंगी उसके बाद SSE कराएंगी भरती इसके कितनी आएंगी वेकेंशी साड़े साथ हजार आएंगी फीमेल की कितनी वेकेंसी आएंगी लगबख 2400 2400 के आसपास बोलो और मेल में आएंगी 5000 के आसपास अब बताओ आपको कोई भी कुश्चन कोई भी डाउट आपके दिमाग में सरक कट ओफ साथ पे बन जाएगी बात बिल्कुल नहीं बनेगी जो जनरल कट ओफ है जो बोईस की पिछले साल गई थी 72 तो कम से कमया 75 तो मानो मेरे साथ से 75 तो मान के चलो मेल के लिए फीमेल के लिए चपन कट ओफ गई थी इस बार 62-64 मान लो को कमपीशन बढ़ रहे हैं तो कट ओफ उतनी तो रहने वाली नहीं एससी तक के बच्चे तो इसमें कूछ जाते हैं एससी सीजियल की तैयारी करने वाले बच्चे इस एक्जाम को छोड़ते ही नहीं है आजकल कमपीशन बढ़ गया है कोई भी बच्चा नोकरी छोड़ना नहीं चाहता दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल की नोकरी बहुत बढ़िया बहतरी नौर अच्छी नोकरी है कौन छोड़ेगा इसे तुमको क्या लग रहा है ऐससी सीजल की तैयारी करने वाले बच्चे इसको छोड़ेंगे वो बिलकुल ना छोड़ें और वो तै और यह इसकी तैयारी प्रॉपर तरीके से करनी पड़ती है ऐसे नहीं काम चला हो तो यह कर लोगे कुछ ना होना पचास नंबर का जनरल अवेर नहीं सान है तो मैं खाक हात नहीं मिलने वाला यह अपने ढंग से पॉलिटी जोगरफी एकोनोमिक्स अच्छे से और बढ़ि पर तरीके से आपको नौर्स बनाने होते हैं तो जिनको ऑफलाइन कोचिंग करना है वो केड़ी कंपस मुखर जी नगर आ जाओ बिलकुल सांदर तरीके से प्रॉपर जो यह चाहते हैं कि टीचर के सामने हम नौर्स बनाए क्लास में सारी चीज़ों को याद करते हुए चल को सिस्कोंश करें अलग अलग तैयारी नहीं करनी होती है फिर बता दूं अलग अलग तैयारी नहीं करनी एक सा तैयारी करनी करन्ट एक चाही सब कुछ आएगा ऐसा थोड़े है कि नहीं है तो मैं सही है ना आप मेरी बात को समझ गए बाकी आप समझदार है इसकी डेटेल जानकरी जैसे ही मुझे कुछ पता चलेगी मैं लेकर के आऊंगा लेकिन उससे पहले हम इसका बैच भी लेकर के आ रहे हैं उस बैच के बारे मे में भी आपको बताऊंगा समझत माया आप मेरी बात को समझ रहें तो बहुत जल्दी में इसका भी लॉंच करूंगा और हमारी पूरी कोसिस होगी पच्चेस मैसे पच्चेस मार्क्स मुहित को अत्रा साथ 15 मैसे 15 मार्क्स में गड़ित में और हमारी जीएस की टीम कंप्ली का इस चैनल है ना तो बता और तो कुछ नहीं पूछने बस नहीं तक रखें हम इसको है ना और तो तुम्हें आपको कुछ पूछना नहीं तो इस क्लास का सिर्फ एक मकसद कि यह आपको आगा करना कि आने वाले दिनों में साड़े साथ हजार वेकेंसी दिल्ली पुलिस कि वेकेंसी भी आएंगी और यह कोई बच्चों का खेल नहीं है आप यह सोच करके दितायारी करेंगे कि एक महीने में पेपर निकाल लूँगा तो अब निकाल ही नहीं पाओगे तो इसकी तैयारी करने का सबसे सटीक सबसे परफेक्ट टाइम है तो चार महीने में पूरा जिनको तैयारी करने है तुरंत तैयारी में जोट जाओ उसे बढ़िया टाइम है इतना ही और आपको कुछ पूछना है नहीं सही है तो मैं यहीं अपनी वाड़ी को विराम दूँगा और आने वाले टाइम में हम इसके बारे में और डिटेल में जानकारी लेकर के आएंग होगा और इसके हम एक नया बैच भी देखर के आएंगे समझ में आगया सही है ठीक है और बैच का नाम होगा वर्दी मेरी सान मामला के लिए हो गया तो बैच का हमारे यह न हाँ ट्वेल्थ पास ही चाहिए इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो बारवी चाहिए बस टैन प् पता है और भी सारी चीज हम डिटेल में जान लेंगे मैं बता दूंगा सारी चीज है पूरा एक-एक बाल की खाल नौच के मैं आपको बता दूंगा सारे का सब्सक्राइब मैंने आपको बता दी एक सो सब्सक्राइब बहुत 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 धन्यवाद आपको बहुत जड़ाउ में एकाइस गाहई। कन्हीं सुटते सबस्टाइब क्याउिवाई जड़ाया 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 झाल झाल